नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube चैनल में। दोस्तों, आपके शरीर में मैग्नीशियम की ज़रूरत उतनी ही होती है जितनी किसी अन्य विटामिन या मिनरल्स की होती है। मैग्नीशियम की सही मात्रा शरीर में पहुँचने पर आपके मसल्स और नर्वस सिस्टम स्वस्थ रहते हैं, हार्ट के फंक्शन ठीक तरीके से काम करते हैं और हड्डियाँ मजबूत रहती है। दोस्तों, मैग्नीशियम से आपके शरीर में ग्लूकोज का लेवल सही मात्रा में बना रहता है, जिससे शरीर में सही मात्रा में प्रोटीन और ऊर्जा बनती है। इसके अलावा दोस्तों, क्या आप जानते हैं कि आपके शरीर को मैग्नीशियम की ज़रूरत करीब 300 बायोकेमिकल रिएक्शन के लिए होती है? जी हाँ, हम आपको बता रहे हैं कि ऐसे छह लक्षण जिनसे आप ये पता कर सकते हैं कि आप सही मात्रा में मैग्नीशियम ले रहे हैं या आपके शरीर में ज़रूरत से कम मात्रा में मैग्नीशियम पहुँच रहा है। ये जानना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है दोस्तों, क्योंकि शरीर के लिए मैग्नीशियम उतना ही ज़रूरी है जितना कि शरीर के लिए प्रोटीन या फिर आयरन लेना होता है। और अगर शरीर में मैग्नीशियम की कमी रह जाए तो इससे बहुत सारी बड़ी-बड़ी बीमारियों का सामना हमें करना पड़ सकता है। इसलिए इस चीज़ को बिल्कुल भी हल्के में ना लें और जानें वो लक्षण जिनसे आपको पता चलेगा कि कहीं आपके शरीर में मैग्नीशियम की मात्रा कम तो नहीं है। तो चलिए जानते हैं वो क्या-क्या है। तो दोस्तों, सबसे पहले होगी आपको एनर्जी की कमी। जी हाँ, मैग्नीशियम की कमी से आपको एनर्जी की कमी महसूस होती रहेगी। आपको आराम करने के बावजूद ऐसा लगेगा कि बहुत ज़्यादा शरीर थका हुआ है, भले आपने कितना भी आराम किया हो। तो ये जो चीज़ें होती है ये साफ संकेत देती है कि आपके शरीर में मैग्नीशियम की कमी है। बात करते हैं दूसरे संकेत की। दोस्तों, पैर मुड़ना या फिर नसों में खिंचाव होना, ये भी एक लक्षण है मैग्नीशियम की कमी का। जी हाँ, मैग्नीशियम आपके मसल्स के फंक्शन को कंट्रोल करती है। मसल्स का बढ़ना, मसल्स का सिकुड़ना और उन्हें आराम देने को कंट्रोल करता है। दोस्तों, मैग्नीशियम की कमी से आपको पैरों की नसों में खिंचाव और पैरों के मुड़ने जैसी समस्या का सामना करना पड़ सकता है। इस तरह के कोई अगर आपको लक्षण दिखते हैं तो समझ जाए कि आपके शरीर में मैग्नीशियम की कमी है और ये लक्षण मैग्नीशियम की कमी को ही दर्शाते हैं। बात करते हैं अगले लक्षण की, जो कि होता है बार-बार सिर दर्द होना। जी हाँ, आपको बार-बार होने वाले सिर दर्द का कारण अगर समझ में नहीं आ रहा है तो उसका एक कारण मैग्नीशियम की कमी भी हो सकती है। जी हाँ, मैग्नीशियम की कमी से आपके शरीर में सेरोटोनिन का बनना कम हो जाता है। इससे मस्तिष्क को सही मात्रा में खून सप्लाई नहीं हो पाता और जब मस्तिष्क को सही मात्रा में खून सप्लाई नहीं हो पाता तो सिर दर्द जैसी समस्याएं आपको दिन भर के लिए देखने को मिल सकती है। आप कितना भी सर पर मसाज कर लें या कुछ भी तरीका अपना लें, आपके सिर का दर्द दूर नहीं होने वाला। और ये खास तौर पर मैग्नीशियम की कमी के कारण होता है, जिससे कि ब्लड फ्लो आपके मस्तिष्क में सुचारू रूप से चल नहीं पाता।
इसके अलावा बात करते हैं अगले लक्षण की, जो कि होती है नींद की कमी के रूप में। जी हाँ, मैग्नीशियम की कमी से आपको कम नींद आने लगती है। मैग्नीशियम की कमी से स्ट्रेस हो सकता है, दिल की धड़कनें बढ़ सकती है और आपको सोने में प्रॉब्लम आ सकती है। ये सारी प्रॉब्लम भी आ सकती है आपको मैग्नीशियम की कमी से। बात करते हैं अगले लक्षण की, जो कि आता है तेज आवाज़ से तकलीफ होना। जी हाँ, यूँ तो तेज आवाज़ किसी को भी सहन नहीं होती, लेकिन जिन लोगों को मैग्नीशियम की कमी बहुत ज़्यादा होती है उन लोगों में इसकी सेंसिटिविटी बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है। जी हाँ, कम मैग्नीशियम के कारण आपका जो नर्वस सिस्टम होता है वो बहुत ज़्यादा कमज़ोर हो जाता है और आप बहुत ज़्यादा सेंसिटिव हो जाते हैं। जिससे होता यह है कि आप जब कोई तेज़ आवाज़ सुनते हैं तो उस पर इतना ज़्यादा रिएक्ट करने लगते हैं जितना कि एक नॉर्मल आदमी नहीं करेगा। जी हाँ दोस्तों, तेज़ आवाज़ दस गुना ज़्यादा सुनाई देने लगती है, दस गुना ज़्यादा तेज़ सुनाई देने लगती है, जो कि बर्दाश्त से बाहर हो जाता है। ये भी एक मैग्नीशियम की कमी का खास लक्षण होता है। बात करें इसके आखिरी लक्षण की, जो कि होता है कब्ज होना। जी हाँ, सिर्फ आपकी डाइट में फाइबर की कमी नहीं बल्कि मैग्नीशियम की कमी से भी आपका हाजमा बिगड़ सकता है। आपको इस बात पर भरोसा तब होगा जब आपको पता चलेगा कि हाजमे की अधिकतर दवाओं में मैग्नीशियम होता है। जी हाँ दोस्तों, कब्ज होना भी मैग्नीशियम की कमी का साफ-साफ लक्षण माना जाता है। तो दोस्तों देखा आपने, आज की इस वीडियो में हमने आपको बताया कुछ ऐसे लक्षण और संकेतों के बारे में जो कि आपको बताते हैं कि आपके शरीर में कहीं ना कहीं मैग्नीशियम की कमी हो रही है। और अगर इस तरह के लक्षण दिखते हैं तो ये साफ साफ तौर पर बताता है कि आपके शरीर में मैग्नीशियम की कमी है, उसको पूरा करने का टाइम आ गया है। तो दोस्तों यही थी आपके लिए एक और हेल्थ जानकारी जो होती है यहीं समाप्त। उम्मीद करता हूँ कि वीडियो और जानकारी आपको पसंद आई होगी।
तो दोस्तों, वीडियो पसंद आई हो तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर ज़रूर करें ताकि हर व्यक्ति तक ये वीडियो पहुँच पाए।